आज की वीडियो में मैं आपको यह बताऊंगा किस तरीका से अधार कार्ट के न्यू पोटल से आपका इसे पेमेंट हिस्ट्री कैसे चेक करेंगे कि आपका जो है पेमेंट हुआ है या नहीं हुआ है या पेंडिंग है या फेल है या कम्पलीट है वो मैं आपको इस वीडिय निया वीडियो स्पाई या प्रुजाना मेरे चैनल पर पड़े निया निया वीडियो अप्लोड होते रहता है और मेरे वीडियो से आपको जरूर कुछ न कुछ नोलेज प्राप्त होगा तो मैं आपको इस वीडियो में यह बताऊं कर जो है आप पी ही सी अधार कार्ड के ल नहीं पेंडिंग में या फैल हो गिया है मैं आपको वही प्रोसेस बताऊंगा इस वीडियो में कि किस तरीका से आप मबाल फॉन से लेप्टॉप से बहुत ही इजी तरीका से पेमेंट हिस्ट्री कैसे चेक करेंगे वह भी अधार काड़के न्यू पोटल से तो इस वीडियो आप लास तक जरूर देखेगा कंप्लेटली जरूर देखेगा चलिए वीडियो को सुरू करते हैं अधार काड़के न्यू पोटल से मैं आपको यह बताऊंगा कि आप जो पैमेंट किये हुए है तो वह आपको पैमेंट हिस्ट्री में आपको पैर दिखाता है या फेल दिखाता है या पेंडिंग दिखाता है तो वह आप कहां पे चेक करेंगे अधार काड़के न्यू पो देना है जैसे इसे पर किलिक करते तो यहां पर देखे कि यू आइडीयकर वबिशाइट यहां पर ओपन हो के आ चुका है यहां पर देखे कि यहां पर को मिल ला मायाधहार.u आइडियाइड.ड़्गी यह भी आप करेंगे तो यहीं पेज खूल के आएगा तो आपको इस प यह बताऊंगा कि आप जो है payment history कहां पे चेक करेंगा तो सबसे पहले क्या करना है यहाँ पर login वालेपर के लिक करना है login जैसे ही आप किलिक करते हैं तो यहां पर देखे कि आपको पहले बोलता है कि यहां पर आपको लोगिन वाले पर किलिक करना है यहां पर देखे कि आपके मुबाल पर OTP गिया हुआ यहां पर एक मिनिट का टाम रहता है तो यहां पर एक मिनिट में अपना OTP यहां पर इंटर कर देंगे वो टीपिछ डालने के वास इम्प्लि यहां लोगिन पार पे कीज़िएगा जैसे इसदेन के करते यहां पर आप जो है यहां पर आप हें, यहां पर आपको सामने में यह यहां पर देख़ रही है कि यहां पर अधार कर सकते हैं यहां पर पर जो enforce कर सकते हैं और यहां पर नहीं Would पर आप जो है payment history check कर सकते हैं तो मैं आपको बताऊंगा कि आप payment history कैसे check करेंगे तो यहां पर payment वाले का आपको click कर देना है यहां पर आपको yes rn नंबर आगया transaction ID आगया payment date आगया कब आप payment कियो हुए और यहां पर payment status आगया कि आपका Mentioned फैल है pending है या आपका हो गया तो यहां पर मैं इस को ल्टन करके नीचा आपकर देख सकते हैं कि आप कूंसा payment किये हुए हैं कितना किई हूए कॉंसा date में किये हुए है और यहां पर नाम किया है यहां पर फैले स भी आपको यहां पर आप सो कर देता है तो एक step आपको देख रहे हैं कि आप जो भी यहां पर नीचे सऊ होगा यहां पर दीक्र imp, किये हुआ हैं तो क्या चीछ के लिए प्लिए यहां प्लिट किये हुए हैं यहां पर देखे लामियो घंगर है ईतने सारा च्हों हो तो arrog has अगर प्रवा होता है जार इसके नीचे अच्तिकल में किया हुए तो किया हुए तो यहां पे पैमेंड रहे गा वहां पर प्रॉम puntos रहेगा 10 रहेगा आगर तो से आपको फियर देखाएगा और यहां पह आद़ीनक रहेन दखाएगा और ऐहां डीटेल देखने के लिए कि आप प्लेटर देखाई देगा कि आप का पैंवेंट किये हुए है इसा किये हुए है आप आप पेंवेंट हिस्ट्री देख सकते हैं कि आप जो है payment किये हुए है फेल है Πैंडिंग है या आप कैंसिल की हुए है वह सारा कुछ जो है यहां पे payment history पे कीक करके वह सारा कुछ आप यहां से एक ही की लिक में देख सकते हैं तो गयाज यह कि वीडियो आपको कहसा लगा वीडियो अच्छा लगा वीडियो को like कीजिए अपने फ्रेंट के साथ share कीजिए अब तो आप अच्छी तरीका से यह सीखी लिए होंगे यह किस तरीका से अधार कार की न्यू पोटल से आप payment history कैसे चेक कर सकते हैं कि आपका प्रेमेंट हुआ है नहीं फेल है या पेंडिंग है या कमपलीट है आपके यह वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिए या अपने फ्रेंक के साथ सेर करिए अगर आपके दिल में कोई कॉस्चन हो तो नीचे कमेंट बाक्स मुझा के कमेंट करके पूस सकते हैं